पश्चिम बंगाल में तृणमूल सरकार के संरक्षण में हो रही हिंसा के तांडव में आरोप लगाते हुए हिमाचल भाजपा ने पश्चिम बंगाल में राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग उठाई है। इस संबंध में प्रदेश भाजपा मीडिया प्रभारी राकेश शर्मा के नेतृत्व में धर्मशाला के भाजपा कार्यकर्ताओं ने जिला प्रशासन के माध्यम से देश के राष्ट्रपति को ज्ञापन भेजा। प्रदेश भाजपा मीडिया प्रभारी राकेश शर्मा ने कहा कि 2 मई को पश्चिम बंगाल के चुनाव परिणामों में ममता बनर्जी की हार और तृणमूल कांग्रेस की जीत के बाद ही तृणमूल सरकार के संरक्षण में गुंडों द्वारा हिंसा का तांडव और खून की होली खेलकर जीत का जश्न मनाया जा रहा है। पश्चिम बंगाल में अब तक हुई हिंसा की घटनाओं में कई भाजपा कार्यकर्ताओं की जान जा चुकी है। कई जगहों पर भाजपा के जिला व स्थानीय कार्यालयों को आग के हवाले किया गया। कई जगहों पर लोगों के घरों पर हमले किए गए। यही नहीं, इस हिंसा के संबंध में पश्चिम बंगाल के राज्यपाल ने भी अपने वक्तव्य में चिंता व्यक्त की है। हिमाचल भाजपा का कहना है कि ममता बनर्जी सरकार के कार्यकाल में अब तक 140 से अधिक भाजपा कार्यकर्ताओं की निर्मम हत्या हो चुकी है, लेकिन राज्य सरकार ने कोई कार्रवाई नहीं की। हिमाचल भाजपा ने ज्ञापन में कहा है कि पश्चिम बंगाल में राष्ट्रपति शासन लगाया जाए, हिंसक घटनाओं के नियंत्रण के लिए केंद्रीय सुरक्षा एजेंसी भेजी जाए, साथ ही हिंसा में संलिप्त गुंडा तत्वों व अपराधियों के खिलाफ मामले दर्ज कर उन्हें गिरफ्तार किया जाए। भाजपा ने पश्चिम बंगाल में घटित आगजनी व हिंसक घटनाओं की सीबीआई जाँच की मांग भी राष्ट्रपति से की है।
हमने डीसीजी के माध्यम से महामहिम रा, राष्ट्रपति को ये ज्ञापन सौंपा है क्योंकि जो पिछले दिनों पश्चिम बंगाल में जो भाजपा कार्यकर्ताओं की हत्या हुई है, निर्मम हत्या हुई है, भाजपा के दफ्तरों को जलाया जा रहा है और पश्चिम बंगाल में टीएमसी जीतने के बाद एक अराजकता का माहौल जो है वो पश्चिम बंगाल में बन चुका है। इसलिए हम राष्ट्रपति से डिमांड करते हैं कि पश्चिम बंगाल में राष्ट्रपति राष्ट्र शासन लगाया जाए, क्योंकि पिछले दो सरकारों में भी ममता बनर्जी ही मुख्यमंत्री रही है, जिनके हाथ में पूरा लॉ एंड ऑर्डर है, लेकिन वो इस बात को नहीं समझते हुए पिछले दो तीन चार दिनों से इतने लोगों की हत्या हो रही है और आगे भी क्या-क्या होगा, इसलिए हम चाहते हैं राष्ट्रपति से डिमांड करते हैं कि पश्चिम बंगाल में राष्ट्रपति शासन लागू करें। धन्यवाद।